एज़स्वी आदव जी यदि पांच करोड का दे रहे हैं तो तो मजाक कर रहे हैं और मुखमंत्री जी का आज का नहीं है मुखमंत्री जी तो लंबे समिश दे रहे हैं उस पर क्या ब्यान देना है तो आदमी डेख साल की उम्र में अरब पती हो गया हूँ वो यदि आज पांच करोड का समपत्ती दिखा रहा थी यह मजाक की बना हूँ तोनों का क्या योगदान नितीज कुमार जी बिहार को 17 साल में बिहार अब चौपट की ओर ले जा रहे हैं यह योगदान है ना जो पंजिकरित अपराधी का बेटा हो वो हमको राजनीत समझा रहे हैं कि बिहार में अरेसस का क्या रॉल है वादा जो आपने किया है 17 वर्सों में उस वादा को पूरा कीजिए अब कितना दिन मुखमंत्री रहिएगा आपका मुखमंत्री काल भी अगले साल बालिग हो जागा 18 साल का हो जाएगा वोगों के लिए अब नरेंदर मोदी को आने की ज़रत नहीं है यहां हम लोग सपिसियंट है नितीश कुमार को चुनावार नमस्कार आप देखने लाइफ सिटीज मैं हूँ आपके स्ताश शिवम साल के नए दिन बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार के साथ साथ उप मुखमंत्री तेजस्वी आदव और बिहार सरकार के सभी मंत्रियों ने अपने संपत्ती का ब्योरा दिया है ऐसे में तेजस्वी आदव ने अपनी संपत्ती जो है वह पांच करोर 27 लाग की दिखाई है ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बिहार विधान परिशत के नेता प्रतिबक समराण चौधरी उनसे बात करेंगे तेजस्वी आदव ने अपने संपत्ती का ब्योरा दिया है मुखमंत्री नितीश कुमार से भी जादा संपत्ती है उनके पास तेजस्वी आदव जी यदि पांच करोड का दे रहे हैं तो तो मजाक कर रहा है ना तो और मुखमंतरी जी का आज का नहीं है मुखमंतरी जी तो लंबे समय दे रहे हैं उस पर क्या ब्यान देना है वो तो ऐसे भी सारी संपति अपने बेटा के नाम की हुए है लेकिन जो तेजस्वी आदव यदि पांच करोड दिखा रहे हैं तो यह अपने अप में मजाक है जो आदमी डेर साल की उम्र में अरब पती हो गया हो वो यदि आज पांच करोड का समपति दिखा रहा थी यह मजाक ही बना हो गया खल मुखमंतरी नितीश कुमार और उप मुखमंतरी तेजस्वी आदव सभा को संबोधित कर रहे थे कह रहे थे कि आरेसेस का क्या योगदान है देश को अजात कराने में इन दोनों का क्या योगदान है इन दोनों का क्या योगदान है नितीज कुमार जी बिहार को 17 साल में बिहार अब चौपट की ओर ले जा रहे हैं यह योगदान है ना और एक आदमी भस्टाचार का चेहरा है लालू प्रसाद जी भस्टाचार के अपराधी है हम नहीं कहते हैं यह उच्छ न्याले कहता है न्याले कहता है और जो पंजिकरित अपराधी का बेटा हो वो हमको राजनीत समझा रहे हैं कि बिहार में आरेसस का क्या रॉल है संग पूरे देश के निर्मान की बात करता है और इनको पता नहीं है ग्यान होना चाहिए संग की पहली पहला जो अंदोलन था वो छुआ छूट के खिलाब था ग्यान ले तब बोलने तो अच्छा होगा पांच जनवरी से मुखमंत्री नितिश्कुमार विहार यात्रा पर निकलने वाले हैं लोगों को जागरूप करेंगे सराबंदी कानून को लेकर अब लोग स्वागत करेंगे कि वादा पूरा कीजिए मुखमंत्री जी वादा जो आपने किया है सत्रह वर्सों में उस वादा को पूरा कीजिए अब कितना दिन मुखमंत्री रहिएगा आपका मुखमंत्री काल भी अगले साल बालिग हो जागा अब कितना दिन समय चाहिए बियार को ठीक करने के लिए बियार आपसे पूछ रहा है कि आप बगहा के बगहा को जिला कब बनाएंगे हजारों ब्लॉक की घोसना आपने किया वो कब बनेंगे एरपोर्ट की अस्तापना बीटा में पतना में मुझपरपूर में गुपालगज में रक्सॉल में भागलपूर में कब बनेगा सडके कब बनेगी पतना से बेतिया का सडक जहां आप सुरू करने जा रहे हैं वो फोरलेंड बनना था वो कब बनेगा जमीन दीजिएगा पैसा भी आपको नहीं देना है सिर्फ जमीन देना है आपको रक्सॉल से कलकत्ता तक की जो सिक्स लेंड की एक्स्प्रेस वे है उसका जमीन कब दीजिएगा मुख मंत्री जी अब कितना दिन सपना दिखाईएगा 17 साल हो गए और 17 साल में आप कुछ नहीं कर पाए तो अब कब कब जीजिएगा यहीं वादा चाहते हैं कि जिस जिले में जाए स्वागत करेंगे आप उठगाटर करने आए एक आखरी सवाल तीन जनवरी को बीजेपी के राश्ट्री अध्यक जेपी नड़ा बिहार दोरे पर आ रहे हैं इस पर महागडवंदन के नेता सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि मुखुमंत्री नितीश कुमार के यात्रा को देखते वे बीजेपी ऐसा करोग्राम कर रहे हैं भारतिये जनता पाटी का देश व्यापी कारिग्रम चलता है और हमारे राश्टिय अध्यक जी हमारे ग्री मंत्री जी हमारे प्रदान मंत्री जी राजनात जी ये सारे लोग देश में लोकसवा प्रवास करते हैं और लोकसवा प्रवास के कारिग्रम के तहत वो बैसाली ल पटनी चाहिए इन लोगों के लिए अब नरेंदर मोधी को आने की ज़रत नहीं है यहां हम लोग सफिसियंट है नितिश कुमार को चुनावार आने के लिए चलिए हमारे साथ बिहार विधान परिशत के नेता प्रतिबक समराड चौधरी थे जिन्नोंने सभी सवालों का जवाब दिया है वरालब बने रहे हमारे साथ अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब के लिए धन्यवाद